दोस्तों, अगर कोई कंपनी रोड प्रोजेक्ट लेती है तो उसमें सबसे पहले क्या करना रहता है? अब मान लीजिए आपकी कंपनी को ये एक रोड का प्रोजेक्ट मिला है, ये रोड मेरा सात मीटर चौड़ा बना हुआ है, तो आपको इस रोड को सात से दस मीटर चौड़ा करना है, ठीक है। ये हो गया वाइडनिंग प्रोजेक्ट। और ऊपर यहाँ पे तो बीसी अच्छी है, आगे एक किलोमीटर जाकर इसकी बीसी टूटी हुई है, आगे सारा रोड टूटा हुआ है, तो इसके ऊपर बीसी भी करनी है। तो उसके लिए सबसे पहले आपको रोड का सर्वे करना रहता है। अब सर्वे में क्या-क्या करना है वो चीज़ समझिए। सर्वे में सबसे पहले आपको करनी होगी चैनज मार्किंग। अब जैसे मान लीजिए ये रोड मेरा तीन किलोमीटर से स्टार्ट हो रहा है, तो मैं यहाँ पे लिख दूंगा चैनज थ्री प्लस जीरो जीरो,
आगे लिख दूंगा थ्री प्लस जीरो दस, आगे लिख दूंगा थ्री प्लस जीरो बीस, थ्री प्लस जीरो तीस, थ्री प्लस जीरो चालीस, ऐसे दस दस मीटर पे चैनल मार्किंग कर दूंगा।
इसके बाद आपको लेने हैं रोड के लेवल, आपको उठाने हैं O G L। O G L मतलब ओरिजिनल ग्राउंड लेवल। अभी ये जो है ये अभी आपका OGL है, ठीक है। OGL इसलिए उठाया जाता है रोड बनने से पहले कि जब आपका रोड बनकर तैयार हो जाएगा तो तैयार होने के बाद जो ऊपर के लेवल होंगे, टॉप लेवल होंगे, और OGL के जो लेवल होंगे, उन दोनों में डिफरेंस देखा जाएगा कि आपकी जो क्रस्ट आई है, आपका जो मटेरियल आया है, वो कितनी थिकनेस आई है उसकी। दोस्तों अब मुझे उठाने हैं OGL। OGL के लिए मुझे TBM का पता होना चाहिए। अगर आपको कहीं से रेफरेंस दिया हुआ है तो आप वहाँ से TBM उठा सकते हो। अगर कहीं से रेफरेंस नहीं है तो बिल्कुल नया रोड बनाना है तो आपको TBM खुद बनाना पड़ेगा। उसके लिए आपको रोड के किनारे पे दो दो सौ मीटर की दूरी पर कंक्रीट पिलर गाड़ने पड़ेंगे। उन्हीं पिलर पर आपको T B M one, T B M two, T B M three ऐसे वैल्यू शिफ्ट करनी पड़ेगी। तो अब मैं क्या करूँगा, लेवल मशीन लगाऊंगा, इस TBM के ऊपर मैं अपना स्टाफ रखूँगा, लेवल मशीन से यहाँ पहली रीडिंग पढ़ूंगा। पहली रीडिंग मेरी क्या आएगी, बैक साइड आएगी। पहली रीडिंग बैक साइड आएगी। तो क्या होगा मेरा, TBM plus back sight is equal to H I, तो मेरी निकल आएगी हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट। अब TBM की वैल्यू है हंड्रेड प्लस बैक साइड मैंने ली है one point one six five, दोनों को मैंने जोड़ दिया एक सौ एक पॉइंट एक सौ पैंसठ। ये जो मेरा आया ये मेरी एच आई बन गई है, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट। अभी जो भी मैंने काम करना है इस OGL में, पूरा road survey में इसी एच आई से करना है, ठीक है। लेकिन ये एच आई दोस्तों चेंज हो जाती है जब आप मशीन क्लोज करते हो, ठीक है। मान लो आपने 400 मीटर के बाद अपने मशीन बंद कर दी है, शाम हो गई, अंधेरा हो गया, आपने मशीन बंद कर दी है, तो आपको जब कल को सुबह कर मशीन लगानी पड़ेगी आपको दोबारा से एच आई बनानी पड़ेगी, ठीक है। इस बात को ध्यान में रखना। ये मेरी एच आई हो गई है। अब मेरे को उठाने हैं इस रोड के लेवल।
रोड के लेवल उठाने के लिए आपको ऑफसेट का पता होना चाहिए। ऑफसेट आपको आपका क्लाइंट बताएगा, ठीक है। यहाँ मैं आपको एग्जांपल के लिए बता देता हूँ। सबसे पहले आपको स्टाफ रखना है तीन किलोमीटर चैनल्स के पहले हम उठाएंगे। तीन किलोमीटर चैनल्स पे आपको सेंटर में स्टाफ रखना है, इसकी रीडिंग उठा लेनी है। फिर इस स्टाफ को उठाकर आपको रखना है लेफ्ट रोड एज पर, इसकी रीडिंग उठा लेनी है। फिर एक मीटर पे स्टाफ रखना है, इसकी रीडिंग उठा लेनी है। फिर स्टाफ को रखना है दो मीटर पे, इसकी रीडिंग उठा लेनी है। फिर स्टाफ को रखना है तीन मीटर पे, इसकी रीडिंग उठा लेनी है। ये हो गया लेफ्ट साइड के। अब राइट साइड आ जाइए, इसी चैनल पर सेंटर का तो आपने उठा लिया था, अभी राइट रोड एज का लेवल उठा लेना है। फिर आपको एक मीटर का लेवल उठा लेना है, फिर आपको दो मीटर का लेवल उठा लेना है, फिर आपको ऐसे ही तीन मीटर का लेवल उठा लेना है। ये हो गया आपके तीन किलोमीटर चैनल्स के लेवल। ऐसे आपको दस दस मीटर की दूरी पे उठाते हुए जाना है सारी रीडिंग। इसके बाद दोस्तों आपको तैयार करनी है एक level sheet. Level sheet की कैलकुलेशन कैसे करनी है, कैसे level sheet बनानी है, इस चीज़ को थोड़ा ध्यान से समझना, क्योंकि ये level sheet आपको एक civil engineer को बनानी आनी चाहिए। सबसे पहले है सीरियल नंबर, यहाँ आपके सीरियल नंबर आएंगे, फिर आपकी चैनल्स आ गई, चैनल्स आ जाएगी, फिर ऑफसेट, यहाँ पे जो आपने ऑफसेट पे लेवल उठाए हैं वो आ जाएंगे, फिर बैक साइड आ गई, इंटरमीडिएट साइड आ गई, फोर साइड आ गई, हाइट ऑफ इंस्ट्रूमेंट आ गया, RL आ गई यानी कि रिड्यूस लेवल, आगे रिमार्क आ गए जहाँ पे आप टीवीएम लिख सकते हो। अब सबसे पहले मेरे को क्या करना है, रिमार्क में लिखना है टीवीएम वन और उसकी वैल्यू। टीवीएम वन की वैल्यू हंड्रेड तो मैंने लिख दी है। बैक साइड कितनी आई थी मेरी, वन पॉइंट वन सिक्स फाइव, मैंने बैक साइड लिख दी है। दोनों को जोड़कर मेरी निकली है H I, height of instrument. Height of instrument मेरा है one zero one point one six five, इतना हो गया। अब यहाँ पे देखिए I S, जो मैंने रोड के लेवल उठाए थे, चैनल्स बाई चैनल्स उठाए थे, राइट साइड के लेफ्ट साइड के, वो थे मेरे सारे I S. क्या थे मेरी, वो जितनी भी रीडिंग आई थी वो सारी I S I थी। उन सबको मैं यहाँ पे channels by channels I S में लिख रहा हूँ। दोस्तों मैंने ऑफसेट के सामने सामने सारी I S reading लिख दी है। अब मुझे नेक्स्ट काम क्या करना है, ये जो मेरी एच आई है, इस एच आई से ही आपके सारे रोड के RL निकलेंगे। इस एच आई में I S में एक एक करके माइनस करता जाऊंगा, इसके RL निकलते जाएंगे। देखिए कैसे, एच आई है मेरी one zero one point one six five,
इसमें माइनस, पहली मैं सेंटर लाइन की I S minus करूँगा one point one zero zero, तो मेरा आ जाएगा hundred point zero six five. ये जो RL आया है रोड सेंटर का RL आया है, RL की फुल फॉर्म होती है रिड्यूस लेवल। अब मेरे को नेक्स्ट निकालना है, एच I से मैं next I S reading minus करूँगा one point one eight zero, तो मेरा RL आया है ninety nine point nine eight five. अभी ये जो RL आया है ये रोड एज का आया, किसका? रोड एज का, लेफ्ट साइड का। फिर आगे I S reading minus करूँगा मैं, तो मेरा आ गया ninety nine point eight eight five. ऐसे ही आपको एच I से सारी I S reading minus कर देनी है, आपके सारे RL आ जाएंगे चैनल्स बाई चैनल्स, ठीक है। और लास्ट में आपको क्या करना है, जब आप लेवल मशीन क्लोज करोगे आपको फोर साइड लेनी होती है। जैसे आपकी I S I है ऐसी आपको फोर साइड लेनी होती है, I S की तरह ही आएगी। जैसे मान लो फोर साइड आ गई one point one zero zero, तो आपको फोर साइड पे लिख देना है। एच I में आपको Fs माइनस करनी है, वो आपका RL आ जाएगा, ठीक है। इसमें मैंने मेंशन नहीं किया क्योंकि आगे मेरे पास जगह नहीं है, तो फोर साइड लेकर ही आपको मशीन क्लोज करनी है, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में दी हुई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो दोस्तों लाइक और शेयर ज़रूर करें और थोड़ा सा मुझे सपोर्ट करें।